तो हेलो फ्रेंड्स, तो यह वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए है जो 2024 में फाइनल बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, ठीक है, और जिनका तैयारी कुछ भी नहीं है उन सभी के लिए यह वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। और जिनका तैयारी हो चुका है उनके लिए रिवीजन के लिए यह वीडियो काफ़ी मदद करने वाला है। तो चलिए हम लोग 20 नंबर क्वेश्चन तक एक पहले वाले वीडियो में देख चुके हैं अब, और 21 नंबर से हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। तो अगर उस वीडियो को आप लोग नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दिया हुआ है, जाकर देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग 21 नंबर से आज हम लोग 20 क्वेश्चन देखेंगे math का फिर से, और आप सभी लोग कितने इस क्वेश्चन को बिल्कुल सही कर पाते हैं, ठीक है, क्योंकि फाइनल बोर्ड एग्जाम आप सभी का मात्र कुछ ही दिन का टाइम बचा है। तो जितना हो सकता है आप लोग क्या कीजिए, रिवीजन करिए। math एक तरह से होता है रिवीजन। चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम आप सभी लोग का नहीं लेंगे। कि 21 नंबर कि अर्धगोले के संपूर्ण सतह का क्षेत्रफल क्या होता है, सभी लोग बताइएगा, ठीक है। सभी लोग कमेंट कीजिएगा अर्धगोले के संपूर्ण सतह का क्षेत्रफल क्या होता है। तो याद रखिएगा थ्री पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है, थ्री पाई आर स्क्वायर होता है, यानी इस क्वेश्चन का बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा मेरे प्यारे। चलिए अगला क्वेश्चन है 22 नंबर कि चौवालीस मीटर, चौवालीस मीटर परिधि वाले वृत्त का त्रिज्या क्या होगा, ठीक है। आप सभी लोग से पूछा है 44 मीटर, देखिए परिधि वृत्त का परिधि क्या होता है, तो याद रखिएगा टू पाई आर होता है, और 44 मीटर दिया है परिधि ये, ठीक है, टू पाई आर चौवालीस है, तो टू और पाई का मान कितना होता है मेरे शेयर, तो बाईस बटा सात, और बोला है त्रिज्या क्या, तो आर हमसे पूछा और बराबर चौवालीस। यहाँ पर देखिए चौवालीस बटा सात हो जाएगा, बाईस दूनी चौवालीस और बटा सात और गुने आर है तो आर और बराबर चौवालीस। यहाँ पर देखिए यहाँ पर सात है भागा में, ठीक है, यहाँ पर डिवाइड में सात है तो इधर इस इधर आएगा तो क्या हो जाएगा जी, गुना में हो जाएगा, और ये गुना में है चौवालीस, इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा, चौवालीस से चौवालीस कटेगा, यानी आर बराबर कितना हो जाएगा मेरे प्यारे, तो सात हुआ, आर बराबर सात बचे, यानी इस क्वेश्चन का बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, इस क्वेश्चन का बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जितने भी स्टूडेंट बी लगा रहे हैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट उन सभी का राइट आंसर है। चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, सभी क्वेश्चन, ठीक है, जिनका तैयारी बिल्कुल भी नहीं है जी, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सीरीज है, और जिनका हो चुका है वो रिवीजन कीजिएगा, ठीक है। बिंदु दो तीन एवं चार एक के बीच का दूरी क्या होगा, ठीक है, डिस दूरी फॉर्मूला आपको पता होगा कि एक्स टू माइनस यहाँ पे लगा देना है, x two minus x one का स्क्वायर दूरी फॉर्मूला होता है जी, और plus y two minus y one का स्क्वायर कर देना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये हो गया एक्स वन, ये हो गया वाई वन, ये हो गया एक्स टू, ये हो गया वाई टू, ठीक है। तो एक्स वन एक्स टू कितना है जी, फोर माइनस एक्स वन कितना है तो दो है, फोर माइनस दो और प्लस वाई टू कितना है जी, वन है, और माइनस वाई वन कितना है, देखिए वाई वन थ्री है, ठीक है। इसका स्क्वायर कर देना है। यहाँ पर देखिए चार में से चार में से दो जाएगा तो बचेगा दो, दो का स्क्वायर चार और प्लस है तो प्लस वन में से माइनस थ्री जाएगा तो कितना बचेगा, माइनस दो, माइनस दो का स्क्वायर होता है चार, ठीक है। तो रूट आठ, रूट आठ को हम लोग क्या लिख सकते हैं, दो रूट दो लिख सकते हैं, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, यानी दो रूट दो इस क्वेश्चन का बिल्कुल ऑप्शन नंबर है ये हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जितने भी स्टूडेंट लगा रहे हैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी लोग के सामने है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि किसी बिंदु की वाई अक्ष से दूरी उस बिंदु को क्या कहा जाता है। किसी बिंदु की वाई अक्ष से दूरी उस बिंदु को क्या कहा जाता है या क्या कहलाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा वह एक्स निर्देशांक कहलाता है। इस क्वेश्चन का बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। इन सभी क्वेश्चनों में किसी भी स्टूडेंट को दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है कि दो समरूप, यहाँ पर देखिएगा दो समरूप त्रिभुजों का भुजा चार अनुपात नौ है, तो इन त्रिभुजों का जो क्षेत्रफल का अनुपात होगा वो कितना होगा, आप सभी लोग बताइएगा। अगर देखिए भुजा जब भी बोलेगा तो क्षेत्रफल से कम होता है, भुजा क्या होता है, क्षेत्रफल से कम होता है, यानी क्षेत्रफल ज्यादा होता है, तो इसका क्या कर दीजिएगा, स्क्वायर कर दीजिए, इसका स्क्वायर कर दीजिए, चार चार सोलह, चार का स्क्वायर सोलह, नौ का स्क्वायर इक्यासी, यानी सोलह अनुपात इक्यासी किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। मेरे शेर कैसा लग रहा है आप सभी लोग कमेंट करके बताइए कैसा आप सभी का तैयारी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के, और ये डेली सीरीज आप सभी को सभी सब्जेक्ट का होता है जी, तो गर्दा उड़ाकर शेयर भी करना है, ठीक है। इस मेहनत के लिए मेरे आप सभी को शेयर करना। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि किसी द्विघात समीकरण के विवेचक का मान शून्य से बड़ा अगर होने पर दोनों मूल जो होंगे वो कैसे होंगे। मान के चलिए कोई विवेचक डी बराबर है, ठीक है, क्या बोला, विवेचक का मान शून्य से बड़ा होने पर, ठीक है, शून्य से बड़ा हो जाएगा तो जो दोनों मूल होंगे वो क्या होंगे, वास्तविक और भिन्न होंगे, वास्तविक और समान होंगे, अवास्तविक और भिन्न होंगे, या अवास्तविक और समान होंगे। तो याद रखिएगा जब भी विवेचक का मान शून्य से बड़ा होगा, ठीक है, तो वास्तविक और भिन्न होगा, ठीक है, क्या होगा, वास्तविक और भिन्न हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए मेरे प्यारे अगला क्वेश्चन आप सभी लोग के सामने है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है।
सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इससे जितना आप सभी के लिए math साइंस सोशल की जितना करा रहे हैं, इससे एक भी बाहर ऑब्जेक्टिव आपसे नहीं पूछेगा, ये मेरा गारंटी है, ठीक है। यहाँ पे देखिए nine sec square theta minus nine tan square theta है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या कीजिए, नाइन दोनों तरफ है तो नाइन को कॉमन कर लेते हैं, ठीक है, और बचेगा sec square theta minus tan square theta बचेगा, ठीक है। यहाँ पर क्या बचेगा, तो nine into sec square theta minus tan square theta बराबर वन होता है, ठीक है। आप सभी लोग पढ़े होंगे फॉर्मूला, तो nine into one into nine हो जाएगा। जब नाइन को वन से गुना करेंगे तो नाइन ही बचेगा, यानी इस क्वेश्चन का बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। कितने स्टूडेंट बी दिए थे कमेंट कीजिएगा, गर्दा उड़ाकर फोड़ देना है जी मेरे शेर। चलिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, रूट दो एक कैसी संख्या है, ठीक है। सभी स्टूडेंट को पता होगा कि रूट दो एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। कैसी संख्या है, अपरिमेय, यानी ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आप सभी लोग के सामने उनतीस नंबर आप सभी लोग दीजिएगा कि दो परिमेय दो परिमेय संख्याओं के बीच अधिकतम कितनी परिमेय संख्या हो सकती है, ठीक है। दो परिमेय संख्याओं के बीच अधिकतम कितनी परिमेय संख्या हो सकती है, तो याद रखिएगा, ठीक है, अनंत परिमेय संख्या हो सकती है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। चलिए तीस नंबर क्वेश्चन है कि कौन रैखिक बहुपद व्यंजक है जिसमें, ठीक है, रैखिक बहुपद किसे कहा जाता है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक पद हो उसे ही रैखिक बहुपद कहा जाता है, जिसमें दो घात हो उसे द्विघात और जिसमें तीन घात हो त्रिघात बहुपद कहलाता है, ठीक है। तो इस किसमें एक यानी जिसमें एक घात हो, ठीक है, उसे रैखिक बहुपद कहेंगे। तो इसमें देखिए दो घात तो ये नहीं होगा, इसमें भी दो घात है, इसमें त्रिघात है ये भी नहीं होगा, यानी इसमें एक घात है। इस क्वेश्चन का बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मेरे शेर। जितने भी स्टूडेंट ए लगा रहे हैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट आंसर है, ठीक है। चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये फिक्स क्वेश्चन है, ठीक है। यदि अल्फा और बीटा द्विघात समीकरण x square plus two x plus three का मूल है तो वन बाई अल्फा और वन बाई बीटा का मान आप सभी को बताना है, ठीक है। यहाँ पर से देखिए पहले ए बराबर क्या होगा, वन होगा, बी बराबर क्या होगा, दो होगा और सी बराबर क्या होगा, थ्री होगा, ठीक है। तो यहाँ पर बोला one by alpha plus one by beta, यहाँ पर क्या होगा, एलसीएम अल्फा इंटू बीटा होगा, अल्फा से अल्फा कटेगा यानी बीटा प्लस अल्फा, ठीक है। यहाँ पर देखिए अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, माइनस बी बाई ए होता है, ठीक है। तो माइनस बी का मान दो है और ए का ए वन है। यहाँ पर अल्फा इंटू बीटा का मान निकालेंगे तो सी बाई ए होता है, सी का मान थ्री है और ए का मान वन है, यानी अल्फा प्लस बीटा का मान कितना है, तो माइनस दो है, और अल्फा इंटू बीटा का मान थ्री है, यानी माइनस दो बटा तीन किस ऑप्शन में है, जिस ऑप्शन में होगा वो आंसर होगा। माइनस दो बटा तीन ऑप्शन नंबर बी में है, यानी ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। ठीक है, अगर किसी प्रकार का आपको दिक्कत होगा तो लाइव, ठीक है, लाइव क्लास हमारा सुबह सात बजे और शाम को सात बजे चलता है, बिल्कुल जुड़ना ना भूलेंगे। ठीक है, सभी दोस्तों को बिल्कुल उसमें आप सभी का डाउट लेकर चलेंगे। ठीक है, तो शाम को चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का शून्यांक क्या होगा। ठीक है, आप सभी लोग बताइएगा। देखिए एक्स स्क्वायर माइनस थ्री बराबर कुछ नहीं है तो जीरो, एक्स स्क्वायर जब बराबर के उस साइड जाएगा तो माइनस है तो इधर हो जाएगा प्लस में, जब एक्स स्क्वायर हटेगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा रूट प्लस माइनस थ्री, तो प्लस माइनस किस ऑप्शन में है जी, root minus root plus, plus root three और minus root three, option number B इस क्वेश्चन का बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ते हैं, तैंतीस नंबर क्वेश्चन है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप सभी लोग के सामने तैंतीस नंबर की क्या क्या कर रहा है क्वेश्चन कि वृत्ताकार पथ पर तीन धावक एक ही स्थान से दौड़ना प्रारंभ करते हैं, तो एक चक्कर लगाने में क्रमशः तीन घंटा, चार घंटा और आठ घंटे समय लगता है, तो तीनों को प्रारंभ बिंदु पर पुनः, ठीक है, मिलने में कितना समय, मिलने में लगा समय की क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ पर तीन, चार और आठ का एलसीएम निकाल लीजिए, आ जाएगा आंसर। देखिए दो दूनी चार और दो चौक आठ, यहाँ पर फिर से लगाइए दो से, दो इकाई दो और दो दूनी चार, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस इस क्वेश्चन का बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। ठीक है, क्या करना है जी, तीनों का, ठीक है, इसका क्या करना है, एलसीएम निकाल देना है और इसका एलसीएम निकाल के ऑप्शन नंबर डी इसका आ रहा है आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन है चौंतीस नंबर, क्या कर रहा है देखिए कि दो तीन दो तीन ये इसका बहुलक क्या होगा, तो बहुलक उसे कहा जाता है जिसकी संख्या सबसे ज़्यादा होती है वही बहुलक होगा। दो कितना बार है, एक बार है, दो बार है, तीन बार है, और तीन एक बार है, दो बार है। ठीक है, तो यानी दो सबसे ज़्यादा बार है तो इसका बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, इसका बहुलक क्या हो जाएगा, दो है। ठीक है, क्या हो जाएगा, ये एक बार है, दो बार, तीन बार, तो जिसकी संख्या सबसे ज़्यादा होती है उसे ही बहुलक कहा जाता है। चलिए इसका बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है पैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि दो समान कोणिक त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान रहता है, यह किसने कहा था? क्या बोल रहा है कि दो समान कोणिक त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का जो अनुपात है सदैव समान रहता है, यह किसने कहा था? तो याद रखिएगा यह यह थेल्स ने कहे थे, ठीक है। यह किसने कहा था? तो थेल्स, इसका बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, ये फिर आपको मिड पॉइंट, देखिए बिंदु ए और बी दिया हुआ है, उसका मान है मिलाने वाले रेखा का मध्य बिंदु पूछा है, मिड पॉइंट, ठीक है। तो मिड पॉइंट का फॉर्मूला होता है, ठीक है, <clears throat> यहाँ पर ये एक्स वन हो जाएगा, ये एक्स टू हो जाएगा, ये वाई वन, एक मिनट, ये वाई वन हो जाएगा, सॉरी एक मिनट, देखिए ये एक्स वन होगा, ये वाई वन होगा, ये एक्स टू होगा, ये वाई टू हो जाएगा, ठीक है। तो फॉर्मूला होता है X one plus X two by two और Y one plus Y two by two, ठीक है। तो एक्स वन कितना है, चार है, चार है, और वाई एक्स टू कितना है जी, यहाँ पर देखिए एक्स टू छः है, इसका दो, ठीक है, और बाई टू, और यहाँ पर वाई वन कितना है, फाइव है, और प्लस वाई टू कितना है जी, फाइव है, और बाई टू, छः चार दस बाई टू और पाँच पाँच दस बाई टू, यानी दो को से काटेंगे तो पाँच और पाँच होगा। पाँच और पाँच किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल हंड्रेड परसेंट राइट आंसर होगा। जितने भी स्टूडेंट बी पर लगा रहे हैं, फोड़ दिए हैं, तोड़ दिए हैं, ठीक है। इसी तरह का क्वेश्चन रहेगा जी, सेम क्वेश्चन रहेगा, ये मेरा वादा है, ठीक है। इससे एक भी क्वेश्चन, ठीक है, बाहर नहीं पूछेगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, यदि किसी वृत्त की त्रिज्या आधी कर दी जाए तो पुराने तथा नए वृत्तों का परिधियों का अनुपात क्या होगा, ठीक है। अगर किसी वृत्त का अगर त्रिज्या आर है और इसका आधा कर दिया जाए यानी आर बाई टू, तो जो वृत्त का परिधि का अनुपात होगा वो याद रखिएगा, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, दो अनुपात एक होगा, यानी इस क्वेश्चन का बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये सभी जान किसी प्रकार का नहीं है, ठीक है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन, यदि किसी घटना, क्या बोला, किसी घटना की प्रायिकता नहीं होती है, तो याद रखिएगा जो नहीं होती है वो निगेटिव में नहीं होती है, ठीक है, माइनस में नहीं होता, यानी इस क्वेश्चन का बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है, निगेटिव में प्रायिकता नहीं होती है। चलिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यदि root two, root two cos theta बराबर वन, वन है तो थीटा का मान क्या होगा। देखिए रूट टू कॉस थीटा बराबर वन, ठीक है, <clears throat> तो यहाँ पर देखिए कॉस थीटा बराबर क्या होगा, वन बाई, यहाँ पर रूट टू गुना में है, इधर आएगा तो भागा में हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा, तो कॉस थीटा बराबर वन बाई टू रूट कितना का मान होता है, कॉस कितना का मान होता है, तो याद रखिएगा कॉस 45 का मान होता है, कॉस से कॉस कटेगा यानी थीटा बराबर 45 डिग्री होगा, 45 यानी ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल 100% राइट आंसर होगा, ठीक है मेरे सर। अगर किसी भी प्रकार का आपको डाउट है तो कमेंट बॉक्स खुला है, जाकर बता सकते हैं हमें, तो आप सभी लोग को बता देंगे, ठीक है। 40 नंबर क्वेश्चन है कि वन प्लस कॉट स्क्वायर बटा वन प्लस कॉट स्क्वायर, ठीक है, बटा वन प्लस टेन स्क्वायर किसके बराबर होता है? तो याद रखिएगा वन प्लस कॉट स्क्वायर बटा वन प्लस टेन स्क्वायर, ठीक है, ये कॉट स्क्वायर ए के बराबर होता है, ठीक है, कॉट स्क्वायर ए के बराबर होता है, ठीक है, याद रखिएगा इसका बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। जितने भी स्टूडेंट सी दे रहे हैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। तो आज का सीरीज आप सभी को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और अगर ज़्यादा अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा सभी दोस्तों के पास शेयर करेंगे मुझे, ठीक है। और लाइव में जुड़ना बिल्कुल भी ना भूलेंगे, ठीक है। शाम को सात बजे और सुबह को सात बजे, ठीक है। और डेली सुबह का और सभी सब्जेक्ट का यहाँ पे तैयारी कराया जाता है बहुत ही बेहतरीन तरीके से, ठीक है। तो जितने भी आपके मित्र होंगे, ठीक है, और नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, ठीक है। धन्यवाद, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।